तो बरसात स्टार्ट हो गया है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी क्रिस्पी पकौड़े बताऊँगी मैं, कच्चे आलू से ये बनाऊँगी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो करना क्या है, आपको इधर कच्ची आलू ले लेना है, आपको जितना बनाना है ना उसके हिसाब से आप ले लेना। इधर आलू को ना छील लेंगे हम और पानी में डाल देते हैं क्योंकि बहुत ही जल्दी काले हो जाते हैं। उसके बाद ना आपको इधर घिसना है, मतलब कद्दूकस कर लेना है। सारा आलू को ऐसे करके और मैं छन्नी में छान ली थी इसको, इसका पानी मतलब एक्स्ट्रा पूरा निकाल दी थी। अब इसमें हम डाल देंगे कुछ चीज़ें, ज़्यादा ऐड नहीं करना है, बहुत ही कम चीज़ें डालना है। नमक डाल देंगे और इधर ना मैं डाल रही हूँ जो अपन पिज़्ज़ा सीजनिंग होता है ना वो डाल रही हूँ मैं, और चिली फ्लेक्स डाल देंगे। बस मसाले हमें इतने ही डालना है, कुछ भी और नहीं डालना है। अब इधर हम डाल देंगे ये कॉर्नफ्लावर जो होता है वो, और मैदा डाल देंगे। मैदे की, सॉरी मैदा नहीं, चावल का आटा लेना है इधर, चावल का आटा डालेंगे और इनको अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। तो ज़्यादा आपको नहीं डालना है चावल का आटा या कॉर्नफ्लावर, आप देख लेना ये चीज़, नहीं तो फिर वो टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आएगा। बस हल्का सा ही आपको डाल के और इसको मिक्स कर लेना है कि जिससे आपके पकौड़े अच्छे से बन सकें, बस वैसे ही आपको बनाना है। तो ये देखिए, और इसमें पानी वगैरह कुछ ऐड मत करना क्योंकि ऑलरेडी आलू में पानी छोड़ेगा ही। तो ऐसे आपको मिक्स करने के बाद ना ऐसा देख लेना है कि मतलब बन रहे हैं आपके पकौड़े की नहीं। तो आप प्याज वगैरह के पकौड़े तो बहुत ट्राई किए होंगे, एक बार ये पकौड़े ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। मैं आपको लास्ट में वीडियो में दिखाऊंगी। तो ये देखिए, ऐसे आपको ना पानी निचोड़ते हुए ऐसे आपको गोल गोल से पकौड़े बनाना है। और तेल भी मैं उधर चढ़ा दी थी गर्म होने के लिए, तो तेल भी अच्छे से गर्म हो गया है। अब ये सारे हम ऐसे फ्राई करेंगे पकौड़े बना बना के। तो ये देखिए, तो डाल देते हैं और इनको अच्छे से कलर गोल्डन कलर का होने तक फ्राई कर लेंगे। तो अभी आपको नहीं छेड़ना, जब हल्का सा नीचे से ना कलर दिखे कि आपको हाँ मतलब सेक गया है, फ्राई हो गया है, तभी आपको ये पलटना है। तो बहुत ही झटपट से ये आपका नाश्ता रेडी हो जाता है, कुरकुरा पकौड़ा। तो अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए गोल्डन कलर के हो गए हैं। इनको हल्का सा हम और क्रिस्पी कर लेंगे। ये जितना क्रिस्पी होगा ना उतना ज़्यादा टेस्टी सा लगेगा।
तो हो गया है, अब निकाल लेते हैं इनको। मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊँगी कितने ज़्यादा क्रिस्पी हैं ये पकौड़े जो हैं। निकाल लेते हैं हम। और इसको आप टमाटो सॉस या ग्रीन चटनी किसी के भी साथ खाओगे ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो ये देखिए हो गए हैं। अब आपको मैं दिखाती हूँ कितने ज़्यादा क्रिस्पी आवाज़ तो नहीं सुना सकती हूँ क्योंकि मेरे बच्चे बहुत हल्ला करते हैं, तो इसलिए, बट आप ऐसे देखो, मैं तोड़ के दिखाऊँगी कितने अच्छे से ये क्रिस्पी हो गए हैं नाश्ता। तो ये देखिए मैं इधर खाने वाली हूँ सॉस के साथ और मैं आपको एक तोड़ के भी दिखा देती हूँ। तो ये वीडियो शायद उधर कट हो गया, मैं आपको एक और तोड़ के दिखाऊंगी। तो ये देखिए, ये देखिए कितने अच्छे से क्रिस्पी। तो ज़रूर ट्राई करना। Okay friends, enjoy, bye, take care.